आज हम बनाएँगे होटलो रेस्टोरेंट जैसा खिला खिला egg fried rice, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। Hello friend and family, welcome back to my cooking channel. So friend, आज मैं लेके आ गई हूँ खिली खिली बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल egg fried rice, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बिल्कुल भी ये चावल टूटेगा नहीं, ऐसे हम बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी और चटपटी ये egg fried rice बनकर रेडी होता है। बिल्कुल हम जैसे होटल और रेस्टोरेंट में खाते हैं ना, वैसे बनकर रेडी होता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। एक बार इस तरीका को आपने फॉलो करनी है friend तो हर बार यही तरीका अपनाएँगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे और छोटी सी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, चैनल बनाए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो फ्रेंड, सबसे पहले हमने egg fried rice बनाने के लिए यहाँ पर ऑयल लिया है। तो इन इस ऑयल में हमने अभी चिकन मंचूरियन बनाया है, इसलिए वही ऑयल है। तो फ्रेंड, आपको ऐसे भी जो कुकिंग ऑयल यूज करते हैं तो वो डाल सकते हैं। तो इसलिए मैंने जो चिकन टिक्का का चिली चिकन का वीडियो शेयर की हूँ ना, उसमें एग फ्राई है तो वीडियो लंबी हो जाती, इसलिए मैं उसमें एग नहीं डाल पाई और अलग से शेयर कर रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड, हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें हम डाल दिए हैं दो अंडे। तो अंडे की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं, चावल आपको कितनी मात्रा में फ्राई करना है उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं फ्रेंड। और आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, आजकल ठंडी का मौसम है। तो फ्रेंड, इसे हम बिल्कुल थोड़े से नमक डालकर पहले अच्छे से एक को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से इस पर हल्के हल्के गोल्डन कलर आ गए हैं। तो अब इसे हमें निकाल लेना है। तो एक से उसी पैन में फ्रेंड हम ऑयल डालेंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी कम ऑयल डाला है। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने दें और गैस के फ्लेम हम हाई रखेंगे अब यहाँ पे। तो यहाँ पर फ्रेंड हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। जब भी हम सरसों का तेल यूज करते हैं कुकिंग में तो थोड़ा एक्स्ट्रा गर्म करना पड़ता है, क्योंकि इसकी स्मोकी फ्लेवर होता है इसलिए। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटे हुए अदरक और लहसुन, जो कि बारीक बारीक हमने चॉप कर लिया है। इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे, जैसे कि हम यहाँ पर डाल रहे हैं प्याज, शिमला मिर्च और हरी मिर्च। आप चाहो तो इसमें गाजर भी ऐड कर सकते हो, टमाटर भी बारीक बारीक कट कर ऐड कर सकते हो, पत्ता गोभी भी कर सकते हो, पर हम इसमें बस प्याज और शिमला मिर्च से ही बना रहे हैं। और कुछ इसमें हरी मिर्चियाँ डाल दी हैं, दो से तीन तीखा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे, थोड़े से सोते कर लेंगे हाई फ्लेम पर। अब इसमें हम डाल देंगे हरी प्याज, जो कि हरी प्याज डालना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर egg fried rice में बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। थोड़े से इसे एक से दो सेकंड के लिए हाई फ्लेम पर भूनेंगे। अब हम डाल देंगे अपना राइस। तो यहाँ पर पहले से हम चावल उबाल कर रखे हैं फ्रेंड। तो ये चावल देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ठंडा हो गया। जब भी हम fried rice बनाते हैं तो गर्म चावल डालेंगे ना फ्रेंड टूट जाएगा और चावल हमारी ठंडी हो जाती है ना तो जब हम फ्राई करते हैं तो बहुत ही खिला खिला बनता है। इसमें कुछ हम मसाले में ऐड कर देंगे, जैसे कि काली मिर्च और गरम मसाला। और इसे फिर से हम इसमें एग डालेंगे। एग डालने के बाद इसकी हम भुनाई करेंगे फ्रेंड। तो यहाँ पर एक से दो मिनट के लिए भुनाई करेंगे। तुरंत हम भुनाई करते हैं तो वो फ्लेवर नहीं आता है। थोड़ी सी ग्रीन प्याज और हम डालेंगे, थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया डालेंगे और ये हमारा चटपटी एक fried rice बनकर रेडी हो जाएगा। और एक से दो मिनट के लिए इसे हम हाई फ्लेम पर ही भून लेंगे। और इसके चावल को देखिए, बिल्कुल भी चावल नहीं टूटा है, बिल्कुल खिला खिला चावल बना है। तो जब भी हम चावल को फ्राई करते हैं या सिजवान राइस बनाए या fried rice बनाए तो उसे चावल को थोड़ी सी ठंडी हो जाने देंगे ना फ्रेंड तो बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है और खिला खिला भी हमारा चावल रहता है, बिल्कुल ही चावल नहीं टूटेगा, एक भी नहीं टूटेगा, आप देख सकते हैं। और इसे आप गर्मा गर्म चिली चिकन या चिकन मंचूरियन या वेज मंचूरियन के साथ आप सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग लगता है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी ऐसे भी दे सकते हैं या fried rice ऐसे भी खा सकते हैं सुबह। और ये बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड रियल आपके सामने है, देखिए कितना खिला खिला बना है। और गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे ना हम तो बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सब ये लगता है। दिखने में जितना ही ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है फ्रेंड, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट बनता है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। हम इसे यहाँ पर सर्व करेंगे चिली चिकन के साथ, जिसे मेरे बच्चों को और मेरे परिवार में सबको बहुत ही पसंद आती है। तो फ्रेंड, आप भी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरे तरीके से, आपके घर में सबको भी पसंद आएंगे। I hope आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ऑल पे प्लेस करें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप हमारी आसान सी रेसिपी का फ़ायदा।